हेलो दोस्तों, मैं हूँ कृति और स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल भैया रानी किचन में। तो चलते हैं, आज बनाते हैं बहुत ही कम सामान में मार्केट स्टाइल बिल्कुल आइसक्रीम जो बहुत ही कम सामान में और बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गैस पे यहाँ हम पतीला बैठा दिए हैं, जिसको सॉसपेन भी बोलते हैं। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी डालने से ये होता है कि दूध मतलब जलता नहीं है तले में। तो यहाँ हम एक गिलास दूध डाले हैं पूरा भर के। तो ये हम पहले से दूध गर्म करके रखे थे, फ्रिज में था, ठंडा हो गया था। तो कोई भी दूध आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ दो बड़े चम्मच ले लिए हैं Custard Powder, जो बहुत ही ईजिली मार्केट में मिल जाता है, बहुत ही कम पैसे में मिल जाता है ईजिली, बहुत ही बढ़िया। और ये देखिए, इसमें हम ठंडा दूध मिला के और इसको अच्छे से मिलाएंगे। इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए, गुठली तो नहीं तो ये मतलब बढ़िया से इसको मिला लेना है। तुरंत ये नीचे बैठने लगता है, तले में बैठ जाता है। तो आप इसको बढ़िया से चला के और अच्छे से इसको चला लेना है अच्छे से, बिल्कुल ठंडे दूध में। और यहाँ दूध को पाँच मिनट तक अच्छे से उबालना है ताकि दूध थोड़ा हमारा जल जाए। और ये ऐसी आइसक्रीम है जो बहुत ही कम टाइम में और कम पैसे में, कम खर्चे में, कम सामान में बहुत बढ़िया बन के तैयार होता है। बिल्कुल मार्केट जैसा एकदम जो हम बचपन में खाते थे ना मटका कुल्फ़ी, बिल्कुल वैसा ही स्वाद आएगा। इसमें क्या करेंगे कि अब हम चीनी ऐड कर देंगे। तो स्वाद के अनुसार जितना आपको मीठा पसंद है उसके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो हमें थोड़ा सा ज़्यादा पसंद है। यहाँ हम ले लिए हैं दस से पंद्रह बादाम, ये बादाम ले लिए हैं। इसको हम एकदम बारीक काट लेंगे, बिल्कुल बढ़िया से एकदम छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेंगे। इसको हम उबालते हुए पाँच मिनट हो गए दूध को। दूध में क्या करेंगे, जो हम कस्टर्ड घोल के रखे थे अब उसको हम ऐड करेंगे। तो जब भी, भी आप दूध में कस्टर्ड ऐड करिए तो इसको चला लीजिए आप, नहीं तो ये नीचे बैठ जाता है, जैसा कि हम पहले भी बताए हैं। ये देखिए चम्मच पे भी बैठा है, तो ये पाउडर नीचे बैठ जाता है। तो जब भी आप दूध में ऐड करिए, कुछ भी बना रहे हैं तो एक बार चला के और तब ऐड करिएगा। और यहाँ देखिए हम इसको चला लिए हैं और दूध में पूरा ऐड कर देंगे। ये देखिए, तो थोड़ा-थोड़ा करके भी ऐड कर सकते हैं। और लगातार जब ये इसको आप डालेंगे तो लगातार दूध को चलाते रहना है, रुकना नहीं है, नहीं तो ये नीचे पकड़ लेता है, तुरंत जल जाता है। तो आप लगातार चलाते रहिए लो टू मीडियम फ्लेम पे। इसमें थोड़ा सा लगा था तो इसको भी हम धो के डाल देते हैं ताकि ये भी यूज़ में आ जाए। ये देखिए, और इसको लगातार हम चलाते रहेंगे, नहीं तो ये तुरंत पकड़ लेता है, मतलब जल जाता है। तो इस बात का ख़ास तौर पे ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो ये जल जाएगा तो फिर सारा मेहनत बेकार चला जाएगा। और ये देखिए, इसको भी हम पाँच मिनट तक पकाएँगे जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। ये जैसे जैसे ठंडा होगा उतना ही गाढ़ा होते जाएगा, मतलब थिक होता जाएगा। और ये देखिए यहाँ इसको लगातार हम पाँच मिनट तक उबालेंगे। उबालते हुए हमें कुछ टाइम हो गया है पाँच मिनट, और ये एकदम गाढ़ा हो गया है। देखिए पहले से काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। इसको हम गैस को बंद कर देते हैं, इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और यहाँ हम ले लिए हैं बर्तन जिसमें हम आइसक्रीम बनाएंगे, मतलब जमाएंगे। ये देखिए छोटा सा ये डब्बी है हमारे पास, एक छोटी सी गिलास है। अगर आपके पास भी कप गिलास है कुछ भी आप उसमें बना सकते हैं। इसमें क्या करेंगे, जो हम दूध ठंडा करके रखे हैं वो डाल देंगे मिक्सर ग्राइंडर में। उसके बाद हम क्या करेंगे कि ये बादाम डाल देंगे और इसको दो से तीन मिनट तक चलाएंगे बढ़िया से मिक्सर को, ताकि ये क्रीमी टाइप का हो जाएगा। जब ये चलेगा तो इसमें ये देखिए क्रीमी टाइप का हो जाएगा, इसमें हम डाल देंगे। और इसको देखिए तीनों, तीन बर्तन में हुआ हमारा, थोड़ा सा एक कप में हुआ और दो गिलास में एक डब्बी है। उसके बाद इसको हम ऐसे रैपिंग पेपर से ढक देंगे और इसमें रबर बैंड लगा देंगे ताकि इसके अंदर बर्फ़ थोड़ा भी ना जाए। और इसको देखिए रबर बैंड लगा दिए हैं हम। और इस डब्बे का ढक्कन था तो हम ढक्कन से बंद कर देते हैं। ढक्कन है तो और भी ज़्यादा अच्छा है। इसमें थोड़ा सा पेंट लग गया है उसके ढक्कन में, मतलब छूटता नहीं है वो, पता नहीं कैसे लग गया है। कप को भी ढक लेते हैं। इसको फ्रीज़र में रख देंगे पाँच से छः घंटे। और ये देखिए पाँच से छः घंटे बाद ये हमारा आइसक्रीम बहुत ही बढ़िया तैयार हुआ था, बिल्कुल मार्केट जैसा। तो यहाँ हम, हम निकाल दिए थे फ्रीज़र से, दस मिनट छोड़ दिए थे ताकि मतलब बाबू है ना तो परेशान करते, ज़्यादा ठंडा खाएंगे फिर वो, वो तबीयत ख़राब होगी, सर्दी जुकाम, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम हम छोड़ दिए थे। तो ये थोड़ा सा पिघल गया था। तो आप तुरंत भी खा सकते हैं या फिर छोड़ के भी खाइए, क्योंकि अभी काफ़ी ज़्यादा गर्मी नहीं है, थोड़ी थोड़ी गर्मी है, ज़्यादा गर्मी नहीं है। तो ज़्यादा ठंडा खाना भी अभी नुकसान करेगा बच्चों को, इसलिए हम पहले से निकाल के रखे थे। और ये देखिए हमारा आइसक्रीम बहुत बढ़िया तैयार हुआ था, एकदम मार्केट जैसा, बहुत ही बढ़िया। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, कम सामान में, कम खर्चे में और कम टाइम में बन के तैयार हो जाएगा और बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत बढ़िया, मतलब गर्मियों में तो ये बच्चों को आप बहुत ही ईज़िली दे सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बिल्कुल बचपन वाला वो स्वाद आएगा जो एक होता है ना मटका कुल्फ़ी जो हम लोग खाते थे, तो वो बहुत ही बढ़िया, वो ऐसे भी अच्छा लगता था बचपन में, और ऐसे आप बनाओगे ना और घर का एक अलग ही स्वाद होता है। इसको हम देखिए कट करके दिखा रहे हैं, बहुत बढ़िया बन के तैयार हुआ था हमारा आइसक्रीम, बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम सामान में और बहुत ही कम खर्चे में। और ये देखिए आइसक्रीम बहुत ही बढ़िया, इसको हम काट लेते हैं, काटने के बाद दिखा रहे हैं। ये देखिए इसका हम पीस बना दिए, और आप चाहें तो मतलब इसमें स्टिक भी लगा सकते हैं गिलास में बीच से। और ये देखिए हम निकाल दिए हैं कटोरी में। वीडियो आज की अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। हमारा आवाज़ थोड़ा <clears throat> अलग आ रहा है, क्योंकि व्रत है ना तो अजीब सा आवाज़ आ रहा है। तो ये देखिए हमारा आइसक्रीम बहुत ही बढ़िया मार्केट स्टाइल तैयार तैयार है। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।